Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ एक ख़ास trick के साथ मक्के की रोटी बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस trick से आपकी मक्के की रोटी एकदम सॉफ्ट रहेगी, फूली फूली बनेगी और बिल्कुल भी टूटेगी फटेगी नहीं। इसको हम बेल करके तैयार करेंगे। बहुत ही अच्छी trick है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए एकदम सॉफ्ट बनी हुई है हमारी रोटी, बिल्कुल भी टूट नहीं रही है और बिल्कुल पतली पतली रोटियां हमने बना के तैयार की हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मक्के की रोटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन लिया है। इसमें मैंने एक कप पानी बॉईल करने के लिए रखा है। अगर आपको मक्के की रोटी में नमक पसंद है तो आप थोड़ा सा नमक डाल लें। मैं यहाँ पे थोड़ा सा वन फोर्थ टी स्पून नमक डाल रही हूँ उसमें, इससे हल्का सा नमकीन टेस्ट भी आएगा रोटी में। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको मिक्स कर दिया। अब इसमें अच्छा सा बॉयल आने तक हम इसे बॉईल कर लेते हैं। यहाँ पे पानी में अच्छा सा बॉयल आ गया है, बहुत अच्छे से गर्म हो गया हमारा पानी। इसके अंदर हम एक कप भर के ये हमने डाल दिया इसमें मक्की का आटा। एक कप और डालेंगे, यानी कि दो कप मक्की का आटा हम डालेंगे इसके अंदर। दो कप मक्की के आटे के लिए एक कप पानी आपको गर्म करना है। हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, हमें इसे पकाना नहीं है, बस इस गर्म पानी में अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो एक बार अच्छे से इसे चम्मच की हेल्प से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे, बड़े बर्तन में, जिसमें जैसे हम आटा गूंद सके उस तरीके से हम इसको एक परात के अंदर निकाल लेते हैं और इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। हल्का सा ठंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना, हल्का सा गर्म रहेगा तभी हमें इसे गूंद के तैयार करना है। तो पहले हम इस तरह से स्पून की हेल्प से कर लेंगे, इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे देखिए हल्का सा ठंडा हो गया, मैं इसे टच कर पा रही हूँ। इसको बिल्कुल एकदम आपको ठंडा नहीं करना है, हल्के से गर्म में ही इसको आपको गूंद करके तैयार करना है। तो ये देखिए हल्का सा ये अभी गर्म है, हल्का सा पानी का छींटा लेते हुए हाथों में पानी, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब पानी लेना है हाथों में और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए हम इस आटे को गूंद के तैयार करेंगे। जैसे हम रोटी के लिए सॉफ्ट आटा बनाते हैं वैसे ही हम इसको सॉफ्ट बना के तैयार करेंगे। आटा हमारा बिल्कुल नरम हो चुका है, इसको मैंने बिल्कुल अच्छे से गूंद के तैयार कर लिया है। इसको मुझे एक से दो मिनट लगे हैं अच्छे से इसको मिक्स करके गूंदने में। जैसे हम गेहूं का आटा गूंदते हैं बिल्कुल उतना ही सॉफ्ट बनाना है। अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा घी ले लिया है और तो इस तरीके से हम घी को लेके थोड़ा सा बोर्ड पे लगा लेंगे और उसके बाद थोड़ा बचा हुआ घी जो है हाथों में लगा लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद हमारा जो आटा है उसको हम गूंद करके तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा मैंने इसको और रब कर लिया। इसके बाद हम इसकी लोइयाँ बना लेंगे। तो बिल्कुल स्मूथ हो चुका है आटा, हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे, जैसे रोटी के लिए बनाते हैं बिल्कुल उसी साइज़ की लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे।
एक साथ मैं छः सात लोइयाँ बना करके रेडी करके रख ले रही हूँ और उसके बाद एक साथ फिर हम रोटियाँ बना लेंगे और इन लोइयों को हम ढक के रखेंगे किसी कपड़े से। ऑयल हमने ऑलरेडी इसमें थोड़ा सा लगा लिया था तो हमारी लोइयाँ जो है सूखी नहीं पड़ेंगी। तो बस इसको बना करके ढक करके हम रख लेंगे और एक एक लोई उठा के हम इसको बेलते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ढक करके रख लिया है। अब हम बेलना शुरू करेंगे इसे। तो थोड़ा सा सूखा आटा आपको लेना पड़ेगा, जो मक्की का आटा है वो सूखा आटा लगा के इसमें, और फिर हम इसे बेलेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसमें थोड़ा सा सूखे आटे में से डस्ट कर लिया है और अब इसको धीरे धीरे हम बेलेंगे। जैसे हम रोटी को बेलते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे बेलना है। तो इस तरीके से हम इसे बेल के तैयार करेंगे और बीच-बीच में हम इसमें सूखा आटा लगाते जाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से हमारी रोटी बेलने में आ रही है। इस तरीके से इस trick से आप बनाएंगे तो आपकी रोटी जो है आप जितनी बड़ी बनाना चाहें उतनी बड़ी बना सकते हैं। मैं इसे मीडियम से साइज़ में ही बना रही हूँ। तो इस trick से आप ये रोटियाँ बनाएंगे तो एक साथ आप काफ़ी सारी रोटियाँ बना सकते हैं और आपको मक्के की रोटी बनाने में सोचना नहीं पड़ेगा कि ये रोटियाँ जो है जल्दी से बनती नहीं हैं, ख़राब हो जाती हैं, टूट जाती हैं, बेलने में नहीं आती हैं। तो इस तरीके से आप इस trick से बनाएंगे तो आपकी रोटी बहुत ही अच्छी बनेगी। एकदम पतली पतली रोटियाँ आप बना सकते हैं। और ये देखिए हमने रोटी बेल ली है। अब मैं दो तीन रोटियाँ बेल करके एक साथ रखूँगी और उसके बाद ही मैं इसको सेकूँगी। तो आप इन रोटियों को थोड़ी देर बेल कर के भी रख सकते हैं, एक साथ सेक सकते हैं। एक और रोटी मैंने बेल ली है। तो चलिए अब इसे सेकने चलते हैं। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए जब आप इसे सेकेंगे। तो हमने डाल दिया है तवे के ऊपर और इसको एक साइड से थोड़ा सा सेकने देते हैं, फिर उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो यहाँ पे रोटी को मैं इस तरीके के पलटे के साथ पलट रही हूँ। इससे जो है रोटियाँ बहुत आसानी से ये पलटने में आ जाती हैं। तो इसको हम इस तरीके से उठा के पलट लेंगे। साइड से भी थोड़ा सा हम इसे सिकने देंगे। रोटी हमारी दूसरी साइड से हल्की सी सिक गई है और आप देख रहे हैं थोड़ी सी फूलने भी लगी है। तो अब हम इसे नीचे फ्लेम पे सेक लेंगे। चाहे तो आप ऊपर भी इसे सेक सकते हैं, ऊपर भी आसानी से फूल जाएगी ये। तो यहाँ पे मैं इसे फ्लेम के ऊपर इस तरीके से सेक रही हूँ, जैसे रोटियाँ सेकते हैं बिल्कुल उसी तरीके से ये रोटी सेक के तैयार करेंगे। आप चाहें तो घी लगा के पराठे की तरह बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारी एकदम फूली फूली रोटी बन के तैयार है, बिल्कुल पतली सी रोटी बन चुकी है। एक और रोटी मैंने सेकने के लिए डाल दी है, इसको भी पलट लेते हैं। तो इसको पलट के सेक लेंगे दूसरी साइड से और फिर इसको भी हम सेक के दिखाएंगे आपको। तो ये देखिए रोटी फूलने लगी। आप चाहें तो पलट के इसे तवे पे भी सेक सकते हैं, चाहें तो फ्लेम के ऊपर आप इस तरीके से इसको फुला सकते हैं। तो रोटियां आपकी एकदम फूली फूली बनेंगी, बहुत ही बढ़िया रोटी बनती है इस तरीके से। एक और रोटी हमारी सेक के तैयार हो गई है। इसी तरीके से हम बाकी की रोटियां बना लेंगे।
तो रोटियों को सेक के मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया था इनके ऊपर और ये रोटियां हमारी देखिए सेकने के बाद थोड़ी देर रखी हुई हैं, उसके बाद भी इतनी नरम है। मैंने इनको डायरेक्ट प्लेट के अंदर ही रखा है, फिर भी बहुत ही नरम हमारी रोटी हैं अभी। इस trick से आप बनाएंगे तो रोटियां आपकी एकदम फूली फूली और नरम बनेंगी और बिल्कुल भी कटी फटी नहीं बनेंगी। तो आप इस trick से मक्के की रोटी बनाएं, ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.